और मैंने शुरुआत में जैसे कहा, कर रहे थे ठीक है बनर्जी चटर्जी, राहुल गांधी को वहां हंसी ठट्टा करते हुए फोटो बनाने की क्या जरूरत थी? और फिर उन्होंने छाती भी ठोकी राहुल जी ने, उन्होंने कहा मैंने बनाया वीडियो, मेरे फोन में अभी भी है, लो कर लो बात, पूछ पाड़ लो। लेकिन किसी की शारीरिक अवस्था का प्रहसन करने का दुस्साहस इस देश में कभी किसी ने नहीं किया, और क्या हो तो बता दो।
नमस्कार दोस्तों, समाचार 2.0 की एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज फिर Amitabh Agnihotri जी की एक नए debate video लेकर आ गया हूँ, वीडियो अंत तक देखना। दोस्तों आज की डिबेट होने वाली है निडर पत्रकार Amitabh Agnihotri और कांग्रेस की प्रवक्ता राज शर्मा के बीच में। दोस्तों आज की डिबेट की मुद्दा है टीएमसी की नेता कल्याण बनर्जी हमारे देश का उपराष्ट्रपति Dhankar जी को लेकर जो Mimicry किया और राहुल गांधी ने वीडियो बनाया, इसी को लेकर अमिताभ जी ने Congressi को बहुत अच्छे से धोया है। दोस्तों वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है, अंत तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। एंड वीडियो के बारे में आपका क्या राय है कमेंट में ज़रूर लिख के जाना।
चलिए शुरू करते हैं।
राज शर्मा साहब, सब अच्छा जा रहा था नहीं, एक नैरेटिव सेट हो रहा था कि भाई संसद में लोग क्यों घुस गए, कैसे घुस गए, सरकार जवाब दे। फिर उसके बाद हुआ कि भाई इतने लोग धुआंधार बरखा निलंबित क्यों हो गए? अचानक से एक ये कार्टून नेटवर्क क्यों लगा दिया? क्या वो नैरेटिव ही चेंज हो गया, मुद्दा पलट के आपके ऊपर आ गया? देश भर में एक नया नैरेटिव सेट हो गया कि भाई किसान का, जाट का अपमान किया। और राहुल गांधी, सबसे बड़ी बात, गुस्सा कल्याण बनर्जी पर कम दिख रहा है मुझे, गुस्सा राहुल गांधी पर ज्यादा दिख रहा है कि वो हंसते हुए उसका वीडियो बना रहे और फिर उन्होंने सगर्व घोषणा की कि हां मेरे मोबाइल में अभी भी है वीडियो, मैंने बनाया।
और Mimicry की बात है, अब राहुल गांधी, क्योंकि बीजेपी की रोटी हजम तब होती है जब दिन में 107 बार राहुल गांधी जी का नाम ले लें। मैं दावे के संग कह सकता हूं, कोई भी बड़ा नेता हो उसे 24 घंटे अपने संग रखना और उसे कह देना राहुल गांधी नाम मत लेना, उसे कब्ज हो जाएगा। चैलेंज है मेरा।
कैसा लगा मेरा मजाक?
अरे भाई आप काम करिए, अगर कोई अपराध हो गया एफआईआर कर दीजिए। और आप आपकी नहीं, विडंबना है इस गेम की, विडंबना है कि भारतीय जनता पार्टी के सरकार में रह के रास्ता जाम कर रहे हैं। अरे क्या कह रहे हो भाई, एफआईआर लिखाओ भाई, आप आपकी सरकार है और एक उपराष्ट्रपति, भाई एक मिनट, मैं नहीं, मैं क्षमा चाहता हूं, मैं तो मरना पसंद करूंगा अगर मेरा राष्ट्रपति ये शो कर दे कि मैं जाट हूं इसलिए बना।
ठीक है, ठीक है राज भाई, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है जी, जी जी, जी, ठीक है।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
मैंने शुरुआत में कहा था और मैं अभी भी उस बात पर कायम हूं, कल्याण बनर्जी जो भी कर रहे थे वो बात प्रशांत ने अच्छी कही। मैं व्यक्तिगत तौर पर Dhankar साहब को जानता हूं, एक मिनट, आज से नहीं, उनकी लंबाई के कारण कुछ समस्या आई पीठ में, उसके कारण उनका बॉडी का पोस्चर थोड़ा डिस्टर्ब हुआ। लेकिन हम लोग ऐसी मर्यादा को उल्लंघन कभी नहीं करते जो कल्याण बनर्जी ने किया। पवार साहब हैं, उनको भी समस्या है, क्या उनका वैसा उल्लंघन वैसे वैसा मजाक बनेगा?
यह अभद्रता है। मनमोहन सिंह जी नहीं चल पाते अब तो उनके उनका वैसे पोस्चर बनाया जाएगा। ये ये पाप हुआ। और मैंने शुरुआत में जैसे कहा, कर रहे थे ठीक है बनर्जी चटर्जी, राहुल गांधी को वहाँ हँसी ठट्टा करते हुए फ़ोटो बनाने की क्या ज़रूरत थी? कांग्रेस आपको दूल्हा बनाने के चक्कर में आप ऐसे चक्करों में फंस जाते हो। रोहित अग्रवाल करे समझ में आ जाए, जयंत चौधरी को नहीं करना चाहिए ना। जोशी साहब कुछ बोल के निकल जाए समझ जाएँगे, चल जाएगा। अखिलेश जी बोल के नहीं निकल सकते ना। और फिर उन्होंने छाती भी ठोकी राहुल जी ने, उन्होंने कहा मैंने बनाया वीडियो मेरे फ़ोन में अभी भी है, लो कर लो बात, पूछ पाड़ लो। ये ठीक नहीं ना, आपको क्यों चक्कर पड़ना था? अब थेतराई तो हो सकती है, लेकिन एक बात जान लीजिए, इस थेतराई से काम नहीं चलेगा। और जो बात बाद में प्रशांत ने कही वो ठीक बात है। अगर आप इतने हिमायती हैं कि भाई धनखड़ ने तो, वो तो संवैधानिक पद पे है, किसी पार्टी के तो है नहीं, तो फिर तो उनके पक्ष में सबको खड़ा हो जाना चाहिए, फिर क्या बुराई है? भाजपा से आपकी समस्या है, चुनाव भाजपा से लड़ना है, धनखड़ के खिलाफ चुनाव तो लड़ना नहीं ना, द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ लड़ना चुनाव, नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ना है ना, उनकी पार्टी के खिलाफ, ओके। फिर धनखड़ के लिए एक साथ क्यों नहीं खड़े हो रहे? तब धनखड़ का भी पोस्ट की भी पुरानी कुंडली खोल रहे हो आप लोग, करे वो फला 1960 में नहीं बोले, 1972 में नहीं बोले, 1974 में नहीं बोले, क्यों? आपको बताना चाहिए ना। अगर आप मानते हो वो संवैधानिक पद पर है तो उनके पीछे खड़ा हो जाइए। आप भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता के खिलाफ Mimicry बनाते, भाजपा वाले आपके खिलाफ चार बनाते, ठीक है, आनंद लेती जनता। राष्ट्रपति को क्यों, उपराष्ट्रपति को क्यों चुना? उनको नहीं चुनना चाहिए था ना। भाजपा के नेताओं की Mimicry बनाओ, ये आपकी बनाएँगे, चलता रहेगा। और ट्विटर पर चलता है, अरे सोशल मीडिया पर चलता ही है। शारीरिक परिस्थिति किसी भी व्यक्ति की जो सार्वजनिक जीवन में है, उसकी शारीरिक परिस्थितियों को लेकर अगर आप Mimicry कर रहे हैं, अटल जी के लहजे का आ, करते थे लोग, वो खुश होते थे, लालू जी के लहजे का होता था, लेकिन किसी की शारीरिक अवस्था का प्रहसन करने का दुस्साहस इस देश में कभी किसी ने नहीं किया, और किया हो तो बता दो, बड़ा ज्ञान दे रहे थे लोग। अंतिम समय में नेहरू जी महीने डेढ़ महीने पैरालाइज में रहे, पैरालाइज्ड रहे, क्या उस समय उनकी किसी ने Mimicry की?
की क्या? महीने डेढ़ महीने पैरालाइज रहे थे पंडित जी। किसी ने उस चित्र तक को देश के सामने रखने की हिमाकत नहीं की। ये सम्मान होना चाहिए नेता का।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
और दो चीजें नहीं चल सकती। आप धनखड़ की के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हो भाजपा की तरह, भाजपा के नेता की तरह, और फिर कहते हो कि धनखड़ का भाजपा से क्या लेना देना, भाजपा क्यों खड़ी है उनके साथ, धनखड़ तो संवैधानिक पद पे। अरे भाई साहब, तब तो सब लोग खड़े हो, संविधान के साथ तो सब होना चाहिए ना। राज्यसभा में जाएंगे तो शपथ तो धनखड़ ही साहब दिलाएंगे, अपने घर से तो शपथ लेके चल जाएंगे नहीं ना। ऐसा हो सकता कि आपकी पार्टी के मेंबर आपको शपथ दिला दे, नहीं ना। राज्यसभा का सभापति, लोकसभा का अध्यक्ष, भारत के उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, ये सब लोग हमारी इच्छा अनिच्छा से नहीं चलेंगे ना कि हम इनको अच्छा मानते इसलिए हम इनको नमस्ते करेंगे और नहीं मानते इसलिए इनकी मजाक उड़ाएंगे। ये तरीका ठीक नहीं ना।
बात तो सही है।
सब सबके निर्णयों से सहमत नहीं हो सकते, लेकिन असहमति व्यक्त करने की भी एक मर्यादा है, एक तरीका है, एक सलीका है। आप धनखड़ साहब से सहमत हो जरूरी नहीं, लोग अपने माता पिता से सहमत नहीं होते कई बार, लेकिन धनखड़ साहब के बारे में ऐसा प्रहसन आप करें और उसमें बाकी लोग आनंद लें, वो वीडियो जरा ध्यान से देखिएगा कैसे हंसा जा रहा है, वो हंसना ठीक नहीं। इसलिए नहीं कि वो उपराष्ट्रपति है, उसके अलावा भी हंसना ठीक नहीं। हम इस संस्कृति के पक्ष में नहीं खड़े हो सकते कि एक 80 साल का बुजुर्ग उसकी इस ढंग से मजाक बनाने की ही कोशिश की जाए। ये हमारे सामाजिक मर्यादा के भी विरुद्ध है। क्या तरीका ठीक है? और जो लोगों को लग रहा कि नहीं कुछ नहीं, चुनाव सामने है, 3 महीने के भीतर चुनाव का आ, कार्यक्रम अनाउंस हो जाएगा, 5 महीने के भीतर नई सरकार आ जाएगी, पता लग जाएगा कौन कहां खड़ा है मुद्दा।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
दोस्तों वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों वीडियो अंत तक देख ली तो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो के बारे में आपका क्या राय है कमेंट में ज़रूर लिखना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय सियाराम।